नमस्कार दोस्तों मैं विक्रम एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल विकेमेट पर तो आज का जो वीडियो है दोस्तों रिजनिंग काउंटिंग फिगर का पार्ट थ्री है जिसमें हम सेखेंगे वरग आकर्टी गिनना यानिकी इस्क्यूर काउंटिंग करना हम सेखेंगे इससे पहले के दो वीडियो में दोस्तों हमने ट्राइंगल काउंट करना सेखा है तो यहाँ बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो भी देख सकते हैं चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आकर्ती में जो square है उन्हें count करने की भी अलग-अलग यहाँ पर trick है अलग अलग परकार से हमें यहां पर आकरतिया मिलती है यहां पर दोस्तों जैसे हम कोई basic सा example लेते हैं जैसे मान लीजिए आपको कोई square दिया जाता है इस परकार से और यहां पर आपको इसके अंदर कोई खड़ी रेखा दे दी जाती है और एक आड़ी रेखा दे दी जाती है ठीक है अब यहां पर देखिए इसमें हम square count करेंगे यहां पर देखिए basic तरीके से कि यहां पर एक square यह है दूसरा यह है तीसरा यह है चोता यह है और पांच वान जो यह बार वाला बड़ा वाला square है यह है ठीक है तो यहां पर देखिए कितने square हैं हम गिनके देखते हैं एक, दो, इसके बाद में यहां पर आगया है तीन, तो चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो ठीक है तो 9 square तो इसके अंदर बन रहे हैं ठीक है और एक हम इसमें बड़े वाला ले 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 लेते हैं बार वाला है तो यहां पर प्लस एक हमने कर दिया तो कितने होगे 10 square ठीक है लेकिन यहां पर दोस्तों अंदर भी कुछ square बन रहे हैं जिससे यहां पर देखिए एक, दो, चार, पांच को मिलाया जाए तो यहां से एक square हमें मिल रहा है तो इससे कितने हो जाएंगे 10 or 11 उसी तरीके से 2, 3, 5, 6 को यहां पर मिलाया जाए तो एक square यहां पर भी बन रहा है तो इससे कितने हो जाएंगे 12 और इसी तरीके से दोस्तों नीचे को आधार बान कर हम देखें तो यहां पर देखिए 4, 5, 8, 7 को मिलाया जाए परकार से आपको आकरती दी जाती है जिसमें row और column बराबर होते हैं यानि कि पंक्ती और इस्तम बराबर होते हैं अब यहां पर दोस्तों row और column क्या होंगे जैसे यहां पर देखिए पहली पंक्ती यह है तो इस परकार से दोस्तों शेतीज है यहाँ पर देखिए एक यह है इसके बाद में दूसरी पंक्ती हमारी यह है इसके बाद में तीसरी पंक्ती हमारी यह है और इस्तम जो कॉलम हो वो कौन से हैं खड़े जो बॉक्स हैं इस परकार से तो यहाँ पर देखिए एक दो और तीन इस्तम है और तीन ही यहाँ पर पंक 3 का square हो जाएगा 9 प्लस 2 का square हो जाएगा 4 प्लस 1 का square हो जाएगा 1 तो 4 और 5, 5 और 9 कितने हो जाएगे? 14 तो इस परकार से भी हम इसके answer निकाल सकते हैं तो यह है दोस्तों इसकी trick यहाँ पर देखिए इसी आकरती में मान लीजिए आपको 4, 4 का दिया जाता है यानि कि 4 कोलम होते हैं और 4 यहाँ पर आपके पंक्तियां आपको दी जाती यानि कि row आपको दी जाती जैसे यहाँ से आगे में बढ़ाता हूँ तो यहाँ पर देखिए 1, 2, 3, 4 हो जाएंगे और यहाँ पर हम बढ़ा देते हैं यहाँ पर हम कर देते हैं तो यहाँ पर भी देखिए 1, 2, 3, 4 हो जाएंगे तो यहाँ पर हमें क्या करना है यही तरीका रहेगा एक साइड में जो हमने नमबर लगा है उनका स्क्योर कर दो और जोड़ दो यहाँ पर तो हमें रो और कोलम बराबर मिल गया है तो हमने इस ट्रिक से क्रिशन सूल कर लिया लेकिन मान लीजी अगर आपको इस तरीके से नहीं दिया जाता है जैसे यहाँ पर हमें 4x4 मिला है यहाँ पर मान लीजी आपको 4 कोलम दिये जाते हैं पर केवल तीन पंक्तियां दी जाती तो वहां पर हम किस तरी चरीचे से करते हैं, चलिए दूसरी आकर्टी से हम इससे समझते हैं, अब यहां पर देखिए इस आकर्ती में हमें चार कॉलम दिये गए만ast doorm को देखें की तो यह तो दिए गए, तो यहां पर हमें क्या करना है यहां पर हमें इनका गुना करा देना है ठीक है तो तीन का गुना हम चार से करा देंगे उसके बाद में आगे वाला लेना है तो आगे है दो और तीन तो यहां से हम क्या करेंगे दो और तीन का गुना करा देंगे ठीक है दो और तीन का हमने गुना करा द रो और KOLUM में बराबर नहीं डिये जाते है उगह पर दोस्तों हमें इस तरीके से कड़ना है और जो स्क्राइब निकलना है और इसक एफ़ रही है। पर जो रो है वो चार है ठीक है तो यहां पर दोस्तों क्विश्चन है जो किस तरीके से सोल होगा यहां पर हमारे पास तरीका वहीं रहेगा जिसे हम क्या करते थे कि अगर रो और कोलम बराबर नहीं है तो पीछे की संक्या लेते हैं और उनका गुणा कराते हैं यहां पर भी आजाए यानि कि जब row है वो खतम हो जाए तो वहीं पर हमें रुख जाना है तो चलिए इनका हम गुणा करादेते हैं तो 4 का गुणा 7 से हम कराएंगे ठीक है तो ये हो जाएगा 28 इसके बाद में 3 का गुणा 6 से यहां पर यह हो जाएंगे 18 इसके बाद में देखके, दो कागुना 5 से हम कराएंगे, तो यह होजाएंगे 10, इसके बाद में हैं हमारे पास 1 कागुना 4 से, तो यह हो जाएगा 4, ठीक है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, इन सभी को हमें AID कर देना है, वहांगे बढ़ते हैं और भी हम आकर्ति देखते हैं कि किस परकार से हम आकर्तियां दी जाती है तो यहाँ पर जो हमारे पास आकरती है वो कुछ इस परकार से जिसमें हमें दोस्तों square के अंदर square दिया गया है तो इसमें हमें यह देखना है कि यहाँ पर कितने square बन रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको square को गिनने की आफसेक्ता नहीं है यहां पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर कोई square होता है और उसके अंदर plus का चिन हो तो यहां पर कितने square बनते हैं इसमें एक, दो, तीन, चार और एक यह बार वाला कितने हो जाएंगे 5 square इसमें बनते हैं तो यहीं आकरती यहां पर हम देखें तो यहां पर बन रही है कि जो बार वाला square अगर हम लें तो इसके अंदर देखें plus का चिन है इससे कितने square बनेंगे 5 बन जाएंगे अब यहां पर अगर अगर अंदर वाला square हम लेते हैं तो इसके अंदर भी plus का चिन है तो इससे भी कितने बनेंगे यहां पर 5 बन जाएंगे ठीक है तो टोटल यहां पर कितने square हो जाएंगे 10 ठीक है तो यह हमारा answer निकल के आ जाएगा अमाली जी आपको और एक square इसके अंदर दिया जाता है तो यहां पर क्या करेंगे इसके लिए भी 5 होंगे तो 15 square हो जाएंगे तो इस तरीके से दोस्तों आप इसमें square की संक्या निकाल सकते हैं यह थी दोस्तों कुछ square की आकरती हैं जिसमें दोस्तों हमने square count करने की trick सी की है तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके मुझे जरूर बताएं वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ और इसे वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करने के बाद में बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका notification आपको मिल जाए मैं मिलता हूँ आपको इसी की next वीडियो में तब तक के लिए रखे अपना ख्याल जे हिंद जे भारत वंदे मातरम